नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Prayas by Vinod में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि वो कौन से ऐसे आठ दिन हैं जिसमें कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किया जाता। जी हाँ, हम बात करेंगे दोस्तों आज होलाष्टक के बारे में। अब आप सबके मन में विचार आएगा कि होलाष्टक क्या है। चलिए हम आपको बताते हैं होलाष्टक क्या है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, होली का पर्व फाल्गुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। तो उसी क्रम में होली से आठ दिनों पूर्व का जो समय होता है उसको हमारे शास्त्रों ने होलाष्टक नाम दिया है। उसी आठ दिन पूर्व से मतलब जैसे कि आपकी होली है दो मार्च को, तो तेईस तारीख को यानी यानी कि तेईस फरवरी से वहाँ पे दो लकड़ियाँ रख दी जाती हैं जहाँ पे होली लगाई जाती है चौराहे पे, या जो भी पुराना स्थान हो। तो उससे होली का संकेत मिल जाता है कि हाँ अब होली आ रही है। और उसी दिन से प्रतिदिन लकड़ियाँ इकट्ठे करने का कार्यक्रम भी शुरू हो जाता है। और वो आठ दिन का जो समय होता है उसको हम होलाष्टक कहते हैं। इसी होलाष्टक के समय में सारे मांगलिक कार्य बंद कर दिए जाते हैं, ऐसा हमारे शास्त्रों का मत है। होलाष्टक के दौरान हिंदू शास्त्रों में बताए गए सोलह संस्कारों में जैसे गर्भाधान, विवाह, पुंसवन, नामकरण, विद्या आरंभ, गृह प्रवेश, गृह निर्माण, गृह शांति, हवन यज्ञ कर्म आदि नहीं किया जाता है। दोस्तों, ऐसी भी मान्यता है कि होलाष्टक के दौरान किए गए मांगलिक कार्यों से कष्ट की प्राप्ति होती है, इसलिए हम लोगों को शास्त्र शास्त्र सम्मत होलाष्टक के दौरान मांगलिक कार्यों से वंचित रहना होता है। और वैसे भी दोस्तों, होली हम सबका भाईचारे का बहुत बड़ा त्यौहार है, तो हम सभी लोग तैयारी करते हैं होली के त्यौहार की और मांगलिक कार्य उसके बाद करेंगे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। और हाँ दोस्तों, उसके साथ ही हम आपको बताएंगे होली दहन का शुभ मुहूर्त, होली के तांत्रिक उपाय जैसी ढेरों महत्वपूर्ण जानकारियाँ। तो इंतज़ार कीजिए मेरे अगले वीडियो का और देखते रहिए Prayas by Vinod. जय हिंद, जय भारत।